जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। स्वागत है मेरे सभी भावी नौजवान कांस्टेबल साथियों का। जितने भी मेरे साथी राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए ये क्लास काफ़ी रामबाण साबित होगी। सामान्य विज्ञान General Science के हम टॉप हंड्रेड सौ परसेंट कवर करेंगे इस क्लास में। विश्वास करो साथियों, इस बार आपके राजस्थान पुलिस में सामान्य विज्ञान के बी पार्ट के अंदर कम से कम पाँच से दस परसेंट पूछे जाएंगे। हाँ, जिस भी विद्यार्थी की साइंस की तैयारी है या नहीं है, इस क्लास को पूरा जरूर देखें। यहाँ से आपको काफ़ी प्रश्न देखने को मिलेंगे एग्जाम में, जो पिछली बार पूछे गए हैं उसके लेवल के बहुत ही शानदार प्रश्न है। क्लास में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, नए हो तो अपने चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो और साथ में आप यहाँ पर अपना टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लो। राजस्थान पुलिस का पेपर होगा तो आपको सबसे पहले उसके प्रश्न मिल जाएंगे अपने Telegram Group में। पहला प्रश्न साथियों, मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ सर्वाधिक होता है? बहुत ही शानदार प्रश्न पूछा गया है। भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ पर होता है? यकृत, आमाशय, छोटी आंत या बड़ी आंत? राइट आंसर हो जाएगा छोटी आंत में होता है। कहाँ पर होता है मेरे दोस्त? छोटी आंत में होता है, सबसे लंबी होती है। अगला प्रश्न, पाचन क्षेत्र में भोजन के साथ मिलने वाला पहला एंजाइम निम्नलिखित में से कौन सा है? ट्रिप्सिन, सेलुलोज, पेप्सिन या एमाइलेज? पाचन क्षेत्र में भोजन के साथ में मिलने वाला पहला एंजाइम, यानी सबसे पहले कौन सा एंजाइम मिलता है भोजन के साथ में? राइट आंसर हो जाएगा एमाइलेज। जो भी विद्यार्थी डी आंसर बता रहे हैं उन सभी का राइट आंसर होगा मेरे दोस्त। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में दांत कितनी दांत दो बार विकसित होते हैं? हमारे जीवन में कितने दांत हैं जो दो बार विकसित होते हैं, दो बार आते हैं? क्या प्रश्न पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीस। कितना हो जाएगा? बीस। जो भी साथी सी आंसर बता रहे हैं उन सभी का राइट होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, अस्थि में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में होता है? अस्थि में कौन सा लवण होता है? तो आपने सुना होगा कैल्शियम फास्फेट। कौन सा होता है? कैल्शियम फास्फेट सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट अगला है, मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? निहाई, रकाब, कान की हड्डी, जांघ की हड्डी। हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा जांघ की हड्डी। और सबसे छोटी हड्डी कान की हड्डी है स्टेपीज, ये अपनी सबसे छोटी है। और जांघ की हड्डी जिसे फीमर बोलते हैं, ये फीमर सबसे बड़ी है। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज, फिबुला, टीबिया या फीमर?
हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी है फीमर। कौन सी है? फीमर। और सबसे छोटी हड्डी है स्टेपिस। ये दोनों चीज़ें आप ध्यान रखना, एग्जाम में कई बार आ चुका है। नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? 200, 206, 300 या 350। दोस्तों हमारे शरीर में कितनी हड्डियां होती है पूछा जाए तो राइट आंसर हो जाएगा 206। और यदि नवजात शिशु का पूछे तो राइट आंसर हो जाएगा 300। कितनी हड्डियां होती है? 300 हड्डियां होती है। क्लास को लाइक जरूर करें दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट रहेगी। नेक्स्ट, एक वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती है? तो अभी मैंने आंसर बताया 206। कितनी होती है? 206। ज़्यादा समय नहीं लूंगा आपका। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? हमारे शरीर में पसलियां कितने जोड़ी की होती है? तो 12 जोड़ी पसलियां होती है, यानी टोटल 24 होती है। बिल्कुल ए आपका राइट हो जाएगा। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? अब इस बार क्या करना है राजस्थान पुलिस के पेपर में, यानी कि पेपर में क्या कर देना है, खोपड़ी में छेद कर देना है। तो हाँ, कितनी होती है खोपड़ी में अस्थियां? बिल्कुल 8 होती है। कितनी होती है मेरे दोस्त? 8। खोपड़ी का चित्र आपके सामने दे रखा है, ये आपकी खोपड़ी है। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है जांघ में, जबड़े में, भुजा में या गर्दन में। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि कहाँ पर होती है दोस्त? तो ध्यान रख लेना, जबड़ा बिल्कुल सबसे मजबूत होता है। मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी होती है? कान, घुटना, अंगुली या नाक? तो सबसे छोटी हड्डी होती है कान में। स्टेपीज, ए आंसर आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन मानव के पैर की हड्डी नहीं है? टीबिया, ह्यूमरस, फीमर या फिबुला। मानव के पैर की हड्डी कौन सी नहीं है? देखो टीबिया, फीमर, फिबुला ये सभी है, लेकिन ह्यूमरस नहीं है। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। ह्यूमरस अस्थि कहाँ पाई जाती है? जांघ, पिंडली, ऊपरी भुजा या अग्रभुजा? तो ह्यूमरस पाई जाती है ऊपरी भुजा में। बिल्कुल सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? खोपड़ी, टांग, भुजा या मुंह? टीबिया नामक हड्डी कहाँ पर पाई जाती है? तो टांग में पाई जाती है। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है दोस्त? तो जांघ की हड्डी होती है। बी आंसर आपका राइट आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी मानव कान का भाग नहीं है? मानव कान का भाग नहीं है, कौन सी हड्डी नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी, उर्वस्थि। बिल्कुल सी आंसर आपका राइट हो जाएगा।
वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर क्यों हो जाती है? बुढ़ापे में हड्डियां क्या हो जाती है? कमजोर हो जाती है गुरुजी। तो इसका कारण क्या है? कैल्शियम की कमी हो जाती है। हड्डियों में क्या होता है? कैल्शियम, और कैल्शियम की क्या हो जाती है? कमी हो जाती है। अस्थियों और पेशियों को आपस में कौन जोड़ता है? सबसे ज़्यादा बार प्रश्न पूछा गया एग्जाम में, काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। अस्थियों और पेशियों को कौन जोड़ता है? बिल्कुल भी आंसर आपका राइट आ चुका है सभी का। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में होता है? अधिकांश पाचन भोजन का होता है छोटी आंत में। कहाँ पर होता है? छोटी आंत में होता है। ये आपके सामने पाचन तंत्र का चित्र दे रखा है, मनुष्य का आहार नाल। मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? अमाशय, मलाशय, मुख। देखो पाचन की क्रिया हमारे मुख से ही प्रारंभ हो जाती है। कहाँ से हो जाती है? हमारे मुख से ही पाचन शुरू हो जाता है भोजन का। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? आहार नाल की लंबाई आपसे पूछी गई है मेरे दोस्त, राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस फीट। कितनी होती है? बत्तीस फीट। नेक्स्ट है, मुख्य एवं मंड यानी स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? स्टार्च को शर्करा में कौन बदलता है? तो राइट आंसर हो जाएगा टाइलिन एंजाइम। कौन सा? टाइलिन। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है यकृत, पित्ताशय, कॉर्निया या आंत। तो पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है कॉर्निया। कॉर्निया अपनी आंख में होता है, बाकी यकृत, पित्ताशय, आंत ये सभी हिस्से हैं आहार नाल के। मानव शरीर में उस एंजाइम का नाम बताइए जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने वाला एंजाइम कौन सा है दोस्तों? एमाइलेज। कौन सा है? एमाइलेज। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? दूध में जो प्रोटीन होती है उसको पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? उसे बोलते हैं रेनिन। बिल्कुल सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। दोस्तों अपना ऐप भी है प्ले स्टोर पर, Study Exam Academy, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। राजस्थान पुलिस के नोट्स वगैरह आपको चाहिए तो, और महिला बाल अपराध और कंप्यूटर की आपको EBook चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन, टाइलिन, टेनिन या रेजिन। लार में कौन सा एंजाइम होता है? तो लार में होता है टाइलिन। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? हवा, पानी, एंजाइम या खनिज। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होगी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? एंजाइम की होगी। किसकी होगी? एंजाइम की।
लार में किस, लार किसके पाचन में सहायक होती है? प्रोटीन, स्टार्च, फाइबर या बस। हमारे मुख में जो लार होती है, लार गुहा से जो निकलती है, ये किसके पाचन में सहायता करती है? तो ये स्टार्च का पाचन करती है। किसका करती है? स्टार्च। मनुष्य की मुख गुहा में निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट। मुख्य गुहा में किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो मुख्य गुहा में कार्बोहाइड्रेट का। सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। एक वयस्क में रक्त का औसत आयतन कितना होता है? हाँ, एक वयस्क मनुष्य में कितना रक्त होता है? तो दोस्त कितना होता है? बिल्कुल पाँच से छः लीटर। कितना होता है? पाँच से छः लीटर रक्त होता है। स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? शरीर के वजन का कितना परसेंट रक्त यानी खून का होना जरूरी है? तो शरीर के वजन का सात परसेंट भाग। कितना? सात परसेंट। नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? नाड़ी की गति को कहाँ से मापते हैं? शिरा, धमनी, त्वचा या तंत्रिका? तो दोस्तों धमनी से मापते हैं। किसे मापते हैं? धमनी। नेक्स्ट है, लव डव ध्वनि किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? बड़ी आंत, फेफड़े, हृदय या ग्रास नली? लव डव ध्वनि बिल्कुल हृदय। किसके द्वारा? अपना हृदय। पेसमेकर का क्या कार्य है? पेसमेकर क्या कार्य करता है? तो दोस्तों पेसमेकर दिल की धड़कन, बिल्कुल दिल की धड़कन प्रारंभ करना पेसमेकर का काम है। मानव शरीर के किस अंग को शरीर का रासायनिक कारखाना कहा जाता है? फेफड़ा, यकृत, गुर्दे या पेट। शरीर का रासायनिक कारखाना किस अंग को कहा जाता है? तो ये अपने यकृत है। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। पीत निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? पीत रस यकृत, आमाशय, अग्नाशय या ग्रहणी? तो पीत रस कहाँ से होता है? पित्ताशय से होता है। पित्ताशय कहाँ पर होता है? यकृत में। अगला है, पेप्सिन बदल देता है। पेप्सिन किसको बदलता है? तो प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। पेप्सिन है एक, पेप्सिन क्या है? एंजाइम, हार्मोन, विटामिन या खनिज? तो पेप्सिन एक एंजाइम है। क्या है? एंजाइम। प्रोटीन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? छोटी आंत, मुख गुहा, ग्रास नली या उदर? प्रोटीन का पाचन कहाँ से होता है? तो उदर में। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी आहार नलिका है? तो यह हो जाएगी ग्रास नली। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है?
जो विषैले पदार्थ होते हैं उनका चूषण कौन सा अंग करता है? आमाशय, अग्नाशय, वृक्क या यकृत? तो राइट आंसर हो जाएगा यकृत। डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? प्रोटीन किस में बदल जाते हैं? पाचन क्रिया में एमिनो अम्ल में बदल जाते हैं। सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से वह कौन सा अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? आंत, आमाशय, अग्नाशय। तो राइट आंसर हो जाएगा यकृत है। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। पीत जमा होता है पित्ताशय, ग्रहणी, यकृत या प्लीहा। पीत कहाँ जमा होता है? पीत आपका पित्ताशय में रहता है। कहाँ पर? पित्ताशय में पीत रस का जमा होता है। पीत का प्रमुख कार्य क्या है? पीत का प्रमुख कार्य है वसा का पायसीकरण करना। पेसमेकर का संबंध किससे है? गुर्दा, दिमाग, फेफड़ा या हृदय? तो पेसमेकर का संबंध हृदय से है। किससे है? हृदय। गति प्रेरक किससे संबंधित है? गुर्दा, मस्तिष्क, हृदय या फेफड़ा? तो गति प्रेरक है आपका हृदय से। सी आंसर आपका राइट है। निम्नलिखित में से किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब कहते हैं? ब्लड प्रेशर बोलते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा धमनी। क्या हो जाएगा? धमनी। सोते समय रक्त दाब में क्या परिवर्तन होगा? जब हम सो जाते हैं तो रक्त दाब बढ़ जाता है, घटता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है, या पहले जैसे ही रहता है? तो राइट आंसर हो जाए रक्त दाब घट जाता है। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा। रक्तचाप को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो रक्तचाप को मापने के लिए स्पिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक शब्द का उपयोग किसके संदर्भ में किया जाता है? सिस्टोलिक और डायस्टोलिक का शब्द का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो इनका प्रयोग करते हैं रक्तचाप को मापना। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? शरीर में हृदय है वो एक बार धड़कने में कितना समय लेता है? तो 0.8 सेकंड का समय। कितना लेता है? 0.8 सेकंड का समय। मनुष्य की सामान्य स्पंदन दर क्या है? पल्स रेट क्या होती है? तो पल्स रेट होती है सत्तर से अस्सी बीट प्रति सेकंड। मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? कई बार प्रश्न पूछा गया है। दो, तीन, चार, पाँच। मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? चार कोष्ठ होते हैं, दो आलिंद और दो नीले। एक किशोर मनुष्य में सामान्य रक्तदाब कितना होता है?
तो कितना होता है? 80 से 120 M M H G. D answer आपका राइट हो जाएगा। ये प्रश्न दोस्तों हजारों बार एग्जाम में आ चुका है। क्या हो जाएगा? 120 से 80 मत करना, 80 से 120 राइट होगा। दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या हो जाता है? जब आप राजस्थान पुलिस का पेपर पास करोगे, अपने माता पिता का नाम रोशन करोगे, उसके बाद जब आप फिजिकल की तैयारी करोगे 5 किलोमीटर दौड़ की, उस समय आप दौड़ लगाओगे तो आपका रक्तचाप क्या हो जाएगा? उस समय दौड़ के टाइम बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? बढ़ जाता है। किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाई जाती है? दोनों एंटीबॉडी पाई जाती है किस रुधिर वर्ग में? ए बी, ए बी और ओ, चार प्रकार का होता है रक्त वर्ग में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ओ। क्या होता है? ओ होता है। सामान्य मनुष्य या सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? तो ये बिल्कुल इजी ऐसे ही प्रश्न पूछा गया है लगभग। तो राइट आंसर हो जाएगा 2 अरब बार। कितनी बार? 2 अरब। सामान्य जीवन काल में पूछा गया है। किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? एंटीबॉडी किस रुधिर वर्ग में नहीं होती दोस्तों? राइट आंसर क्या हो जाएगा? कमेंट करके बताओ देखें। बिल्कुल ए बी। किसमें नहीं होती? ए और बी में, ए बी में। मानव शरीर में हृदय का क्या कार्य है? तो हृदय क्या करता है? पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है बेचारा, पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है। अरे रक्त को क्या करता है? पंप करता है। आर एच फैक्टर का पता लगाया जाता है। आर एच फैक्टर का पता किसने लगाया ये पूछा गया है। तो आर एच फैक्टर का लगाया था लैंडस्टीनर और वीनर ने। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। मानव रुद जो रक्त होता है, रुधिर होता है, इसका पीएच मान कितना होता है? तो रुधिर का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? 7.4 होता है, हल्का क्षारीय होता है। मानव शरीर में रुधिर बैंक का क्या कार्य कौन करता है? ब्लड बैंक, ब्लड बैंक का कार्य कौन करता है मनुष्य के शरीर में? तो पलिहा तिल्ली करती है। ए आंसर आपका राइट हो जाएगा। ये भी प्रश्न कई बार आ चुका है। मानव रक्त प्लाज्मा में प्राय पानी की परसेंट कितनी होती है? पानी कितने परसेंट होती है मानव प्लाज्मा में? तो पानी का परसेंट होता है आपका इक्यानवे से बानवे परसेंट। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? रक्त में कौन सी धातु होती है? तो रक्त में लोहा होता है। कौन सी होती है? लोहा। शरीर का कौन सा अंग रक्त उत्पादन करता है? मस्तिष्क, अस्थिमज्जा, हृदय या फेफड़ा? रक्त उत्पादन करता है अस्थिमज्जा। बी आंसर आपका राइट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है। किसके माध्यम से होता है? किडनी के माध्यम से। सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। बोलते हैं ना किडनी खराब हो गई, अब तो जाना ही पड़ेगा उसको, तो भाई रक्त यहाँ पर शुद्ध नहीं होगा तो अपना आदमी चला जाएगा दुनिया छोड़कर। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? खून के शुद्धिकरण को प्रक्रिया को बोलते हैं डायलिसिस। क्या बोलते हैं? डायलिसिस बोलते हैं। रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? रक्त का लाल रंग किसके कारण से होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। स्टार लगा लेना दोस्तों, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति को रक्त ले सकता है? किसी का रक्त समूह ओ है तो ये किसे रक्त लेगा बताओ देखें। ओ वाला व्यक्ति किसे लेगा? तो ये केवल ओ से ले सकता है, केवल ओ से ही ये ले सकता है। बिल्कुल। आर एच तत्व के अनुसार कौन सी जोड़ी विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है? विवाह के लिए कौन सी जोड़ी उपयुक्त नहीं है? आर एच पुरुष तथा रहा महिला, बिल्कुल आर एच पुरुष तथा महिला प्लस वाले। किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाई जाती? ए बी, ए बी या ओ। कोई एंटीजन नहीं पाई जाती किस रुधिर वर्ग में? ओ में। एंटीजन एक ऐसा पदार्थ है जो, एंटीजन एक ऐसा पदार्थ है जो क्या करता है? प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है। सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? तो संक्रमण के विरुद्ध होता है। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है? भालू, बंदर, मनुष्य या बिल्ली? तो आर एच फैक्टर का है बंदर से। किससे है? बंदर से। निम्नलिखित में से कौन सा ब्लड ग्रुप सर्वव्यापक रहता है? कौन सा ब्लड ग्रुप है सर्वव्यापक? तो यह है ए बी। कौन सा है? ए बी। ए बी रक्त वर्ग वाला व्यक्ति सार्वत्रिक दाता होता है, आदाता कहलाता है क्योंकि सार्वत्रिक आदाता ए बी वाले को बोलते हैं। इसका रीजन क्या है? उसके रक्त में प्रतिपिंड का अभाव होता है। ए आंसर आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सार्वभौमिक दाता के रूप में जाना जाता है? दाता किसे बोलते हैं? दाता ओ को बोलते हैं। ये किसी को भी दे सकता है रक्त, किसी को भी दे सकता है, और ए बी किसी से भी ले सकता है। दोनों चीजें आप ध्यान रखना। हीमोग्लोबिन में होता है तांबा, लोहा, मैगजीन या जस्ता। हीमोग्लोबिन में क्या होता है?
बिल्कुल लोहा। क्या होता है? लोहा। शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन करना। ए आंसर आपका राइट हो जाएगा। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? आरबीसी का। किसका है? आरबीसी। कौन सी रक्त वाहिकाएं साफ रक्त फेफड़ों से हड्डी में ले जाती है? तो ये आपकी है फुफ्फुसीय शिरा। निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है किसकी सहायता से? बिल्कुल लोहित कोशिकाओं के द्वारा। किसकी मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? हमारे शरीर में कभी रक्त जमेगा नहीं, इसका कारण क्या है? यह प्रश्न कई बार आ चुका है। तो हिपेरिन के कारण। किसके कारण? हिपेरिन के कारण। हमारे शरीर की कौन सी कोशिकाएं मानव शरीर के सैनिक के रूप में प्रसिद्ध है? कौन सी कोशिकाओं को सैनिक कोशिकाएं बोलते हैं? तो ये बोलते हैं सफेद, बिल्कुल सफेद रक्त कोशिकाएं। रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो एंटीबॉडी किसके द्वारा निर्मित होती है? लिम्फोसाइट के द्वारा। लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा इरिथ्रोसाइट। लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार है? फेफड़े, हड्डी, मस्तिष्क या अस्थि मज्जा। लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार है? तो अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा ये भी प्रश्न कई बार आ चुका है। निम्न में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं? आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? तो ये पलिया। किसको बोलते हैं? पलिया को। मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो लाल रक्त कोशिकाओं का जीवनदान जीवन काल होता है 120 दिन लगभग। मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ पर होता है? लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ पर होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। डी आंसर आपका राइट होगा। लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? यकृत, हार्मोन, अस्थि मज्जा या हड्डी? करेक्ट आंसर हो जाएगा अस्थि मज्जा। नेक्स्ट है, उच्च पर मानव शरीर में आरबीसी का आकार क्या होगा? तो आरबीसी का जो आकार है उसकी संख्या बढ़ जाएगी। सफेद रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? यानी डब्ल्यूबीसी और एक होती है आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएं, और यह है सफेद रक्त कणिकाएं। इसका मुख्य कार्य क्या होता है? बिल्कुल रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। मनुष्य के रक्त में सफेद रक्त कणिकाओं की कौन सी किस्म अधिक होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा न्यूट्रोफिल्स। डी आंसर आपका राइट हो जाएगा।
जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रक्रिया कौन प्रारंभ करता है? तो ये प्रक्रिया करता है डब्ल्यूबीसी। कौन करती है? डब्ल्यूबीसी। रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? ब्लड ग्रुप के खोजकर्ता कौन है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लैंडस्टीनर। कौन है? लैंडस्टीनर। शरीर की विशालतम धमनी है, शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास में इतना ही। कितने परसेंट आपके राइट हुए हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि और भी आपको साइंस की क्लास चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसकी PDF हमारे Telegram Group में मिल जाएगी, उसको आप ज्वाइन कर लें। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथियों। धन्यवाद, जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।